आपके पास सबके पास अलग अलग प्रकार का अटलस हो सकता है किसी के पास इस्टडियू के रिपब्लिकेशन होगा है ना किसी के पास आक स्पोर्ड होगा किसी के पास औरियंटेट ब्लैक स्वान होगा है यह मेरे पास आक स्पोर्ड का अटलस है तो एक पर क्यों ना इस प और तो देखना है जिए जोगरफी में आप आरंब में ही देखें दो मैप है एक पैप इधर देख सकते हैं यह प्राक्तिक मैप है नेचुरल नेचर दिखाए गया है जैसे कि उत्तर भारत में हिमाले परवस्रडी को दिखाए गया है मैदानी छेत्र को दिखाए गया है इसमें आप एची जोर देख सकते हैं यहाँ पर कलर्स दिखाए गया है यह ग्रीन वाला हिस्सा यह दिखाता है कि यहां पर एक मैदानी छेत्र है और यहां पर नदियों के द्वारा एक मैदान का निर्मार किया गया है यह परवतिय छेत्रों का निर्मार कर रहा है परवतिय छेत्रों में भी जहां पर ज्यादा ब्लैक है वो समझ लीजे कि वहाँ पर काक्रिन उची परवत चोटिया है इसके बार जो काम ब्लाइक है जैसे कि यहाँ छड़िक सकते हैं चोटी परवत चोटियां है यहाँ इनकी जादा उचाय भी नहीं है तो इस तरीके से यहां पर इनकी उचाहियां कम है और छोड़ी पर्वस रड़ी है इसके बाद यहां पर आप देखा है यह पठारी डीजन को हलके सफिर क्रीम कलर से दिखाता है हर में अलग अलग हो सकता है अब आप इसमें देखेंगे लेकिन इसमें भी एक अधिके से एक रेशियो जलू है यह आपका है इसका रेशियो अलग है लेकिन है यहां पर यहां पर आप देख रहे हैं ब्राउन इस कलर उपर दिखाया है इसके बाद यहां पर ग्रें दिखाय तो सबसे पहले आपको यदि कोई पहार यो परवत बताए जा रहा है परवत सीखर ब्लैंक कलर से दिखाए गया है इसके बाद यहां पे हैं आपको राजनितिक माल चाहिए कैसे इंडियो के इंडिया के फृप भारत में में लिए दिखिए वी और इंडिय काद इंडिया की तीजी नहीं पार बारत का में सबसे पहले कि बारे कोई लान इक हृत districts senior के एक हृत on अधि नहीं मिल रही तो आप कस्मीर के इस पड़र मैप पर लिए, वहां पर आप देखें, सारी चरी काफी डिटेल से दिख जाएंगी, जैसे पर्वस रडिया हैं, वहां पर आपको ज्यादा इस पस्ट नहीं होगी, लेकिं जब इस मैप पर नहीं होगी हैंगी, एक पर आपको हर स्टेट के मानचित्र को भी डिटेल से देखते जाना है ताकि आपकी एक अच्छी समझ विक्सित हो सटे ठीक है इसी तरीके से हर एक स्टेट के बारे में यह जब तक भारत के जितने भी स्टेट है सब इस स्टेट को कबर करने के बाद उपर लिखा हुआ है किस स्टेट के बारे में यहां पर जाना है ठीक है राजनितिक और प्राक्तिक तो यह चीज़े देखनी आपको आनी चाहिए इसके बाद आपको यहां पर कुछ छोड़े-छोड़े मांचित्र दिये गये है जैसे कि यहां पर यह सब मैप में दिखाए गया है भारत में मांसून किस प्रकार से आता है है ना रचन पश्मी मांसून उत्तर पुर्वी मांसून उन सब के बारे में पुरा वर्सा के बारे में विवरण यहां पर दिया गया है ठीक है यहां पर मृदा के बारे में विवरण दिय उनके बारे में भी मैप में यहां पर आपको मिलेगा, ठीग है? आगे आप जाएंगे यहां पर भूमी और सिचाई के बारे में आकड़े दिये गया है, ठीग है? नीचे यहां पर देख सकते हैं, बाहर आरेक्डे द्वारा दिखाए गया है चीजे आप वहार चेत्र दिखाये गए हैं भारत के खार्ध्यान फसले कहां पर कैसे होती हैं उनके बारे में ये सब चीजों मैं पढ़ाऊँगा तो आप यहां पर इन सब चीजों को भी देखते चले जाएगे हम लोग देखेंगे भारत की फसलों के बारे में चर्चा करेंगे, यहाँ पर तुड़ा सा एग्री कलचर का पॉर्शन में यहाँ पर टच करों क्रसियों प्रद्दोगी की का जो छेत्र है इसके बार दिए खणिजों के बारे में भी चल्चा की गई है इतने मिनरल्स है धात्विक और अधात्विक तो वह सब के बारे में कहां पर कौन सी खाने पाई जाती है भारत में उद्द्योगों का क्या फुरूप है कहां पर कौन अपडेट होती है जैसे सूजना तंद्र डाग दिया गया है सूजना तंद्र का मतलब है आप देख रहे हैं जहाँ जहाँ पर नहीं पर नहीं पर नहीं पर इन्होंने दिखाया है फिर भारत की वायु मार्क एयर वेज और वाटर वेज समुद्री मार्क और वायु मार्क के बारे में चर्चाटी गई है सड़क और अंतर देशी सड़क दिखाय गए किस तरह के से जी नेशनल हाइवेज हैं उनका जाल भारत में फैला हुआ है उसके बारे में पूरी यहां पर चर्चा है आप यदि सिर्फ इस मैप को सही तरीके से देखना जान गए ना और इसको देख लिया एक बार सही तरीके से तो मुझे नहीं लगता कि फिर आपको किसी भी तरीके से जबरप्टी में प्रॉब्लम होगे इसलिए एक बार इसे समझना जैरूरी है भासाई अधार पे किस तरीके से हमारे छेत्रे हैं, राध्यों का हमारा कुणर गठन भासा के अधान पर रहना पुनी सब चीज़ों को यहां पर में इसके बाद यहां पर जनसंख्या दिखाई लिए है, जनसंख्या के अलावा पुमन डेवलप्मेंट को दिखाई गया है, पर्या बरण इंवार्मेंट से लेकर के यह पुरा दिनाएगा है, प्राक्तिक अभदाओं के जो हॉट स्पॉट जो हों है, उनके बारे में आपर चर्चा की गई है, भारत का इतिहासिक पक्ष देखें, बहुत बढ़िखाई आत्पोर्ट में, भारत के इतिहास तो दिख से ही कहाँ पर कौन-कौन सरीजहर है, कहाँ पर तो पहले Asia महादियूप में कितने स्टेट है उसका प्राक्तिक और उसका भारत किस महादियूप में आता है Asia में तो सुरुवाती Asia से की गई है एसीय महादियूप के बारे में भी कुछ जानतारी मिले जी एक स्टेट यहां पर भी जल्वाय प्राक्तिक वणचेत्र रहें यहां की प्राक्तिक बनस्पति क्या क्या है उन सबके बारे में जो सार्क कंट्रीज है उनके बारे में अलग से पुरा मैप दिया गया है नेपाल, भूटान, बंगलदेश, इलंका थीक है इसके अलावा मनदेशिया की कंट्रEE अलग भी आगी है, आसीयान कंट्री अलग भी आ गया है भी आ, जब आईयार आपको पहला सेसंण हैं, आयार में भी भी अभी दे कराएं है मैं तू आपको थोड़ा अच्छे सा अईयार समझ रहा है, है दो कहता हुए मत अपने साथ यहारी को इतने गुरुवत्ता इक्त बना देगा यह आपको बात में पता चलेगा मैं न्यूस्पेपर भी पढ़ता हूं तो मैं अपने साथ एटलस रखता हूं न्यूस्पेपर मुझे कोई नया स्टेट दिख गया या इंटरनेशनल डिलेशन में कोई नहीं मैप में गूगल में सच करके देख लीजे ना तो थोड़ा क्या है ना चबी बन जाती है एक बाद जब इमिजस फॉम पे आप चीज़ों को देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि फिर चीज़े जल्दी बोलती ही एसिया के बाद आपको नेक्ष्ट आता है यह पुरा क्रम याद रखेगा एसिया के बाद यूरोप एसिया से ही जुड़ा हुआ है यूरेसिया बोलते है ना पूरा है ना तो यह ही भूमिखंड है और कुछ प्राक्तिक तक्त्व हैं जो इनको विभाजित करते हैं तो एस इन सब चीजों के बारे में भी सबाब देखेंगे यूरोप के बाद फिर वहीं सारी चीज़े हैं उसका भी कितना भी प्राक्तिक है यूरोप के बाद यूरोप से ज़स्ट लगा हुआ है उत्तर अमेरिका महाँ ना यह किस क्रम में चल रहा है पूरब से पश्शिम के क्र यह रहा आपका दच्छड अमेरिका ठीक है वही सेम क्रम है दच्छड अमेरिका के बाद फिर पूरब की तरह बढ़ी है अफ्रीका महादी उपाएगा अफ्रीका के बारे में डिटेल जानकारी नेक्स पेज़ पे मिलेगी तो यह क्रम बना हुआ है जब कभी आपसे क्लास में दोला जाएं कि यह चीजे देखे फिर पक्रिका के बाद आस्टेलिया भात ठीक है इसके बात साइद महासागरों के बारे में इसमें चर्चा की गई हो पेड़िकुलर जितने भी महासागर है उन सबी महासागरों को अब यहां पर महासागरी जन धाराय देख रहे हैं और अंटार्गेटिक आज को दिखाएगा, अंटार्गेटिक का महाद्यूप है, आर्गेटिक महासागा है, ठीक है, इसके बाद ये पूरा दिया गा है, अब इसमें इसका सब चोड़ा रोल गया है, जब मुझे कर के रेखा, मकर रेखा और विस्वत रेखा, इन तीनों से स इस मैब का अध्यन करेंगे, फिलत फूरे विस्व के खनीत कहां पर पाएगेए, विस्व का पल्टेन कहां काम पर है, विस्व में जन try का घरड़ा पर है, वह साही अदार पर लोग आए से रह रह रहा है, वही सारे मैपों का आगे सनकलन किया गया है, यहां पर ची बहुत ये तेक्टानिक ठेवरी बढ़ है, तो ये मैक को देखें, तो आपको पता चले कि कि इतनी बड़ी बड़ी प्लेटे हैं, और कौन कॉन सी छोटी प्लेट है। चोटी चोटी प्लेटे दिखाएगी हैं बड़ी बड़ी प्लेटे भी दिखाएगी हैं ठीक है और अन्त में इन्होंने यहां पर विश्व की जितने भी पर्टिकुलर देश जैसे एसिया हैं उसमें जितनी कंट्रीज हैं उन सब की राजदानी उनके राजभज उनकी मुद मुझे यहां तक लगता है कि जब आपको लगे कि आप नहीं पढ़ना या फिर ऐसा लगे डिमोटिवेशन आ रहा हो है ना यह होता नामतोर में साथ दिन में एक नो दिन ऐसा होता है कि हमारा मन नहीं करता है उस दौरान आप खाली टेंग में बैठ जाएए या तो करना है ठीक है या प्रीविस एक कोशन उधा लिए यूपी एसी के PCS के गोटेक मार्क करते रहिए है ना तो खाली समय भी आप इन्वेस्टी करें ठीक तो यह मैं बताना चाहरा था अब यही काम इस पर करना है कटेंड डॉप जो चीज़े मैंने यहां पर देखी जो सब्यक्ति सम्बंदेर प्रैक्टिस करने हैं ठीक है पर चीज़े कहां पर हैं आप यहां पर आराम से बहुत जिद्शन नहीं हो दूसरा करीद लेजिये जिसे मुझे नदिया दिखानी है मैंने बड़िए नदिया दिखा तरह करें तो पर इस प्र grants नेंस करने वारा सब्जेक्ट है तो इस तरीके से पढ़ा जाए तो मुझे नहीं रखता कि जोग्रोफी एक बहुत ही कठी सब्जेक्ट है फिर ऑप्षिनल जोग्रोफी रख लो इस लेवल तक की तैरिकर डाले हो तो आप आप आज अपने टॉपिक पर आते हैं हमारा टॉपिक है झाले हैं